हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का welcome है आपके अपने ही चैनल टारगेट इन फैंटेसी पर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जो एक नए टी टेन लीग शुरू होने वाले हैं E C S T ten Bulgaria two thousand twenty two के जो थर्ड और फोर्थ मैच खेला जाने वाले हैं अट्ठारह अप्रैल को, यहाँ पर दोपहर को साढ़े तीन बजे और शाम को साढ़े पाँच बजे। P L O versus P L E, मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, M U Plovdiv versus M U Pleven के बीच जो ये मैच खेला जाने वाले हैं। हमने इस वीडियो में उस मैच के सारे डिटेल्स पर बात करने वाले हैं, जो स्टैट्स हमने निकल कर लाए हैं, साथ ही साथ कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग पर बेहतरीन ऑप्शन में चॉइस में रहने वाले हैं और अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिलेंगे आपको। साथ में ग्रैंड लीग्स में आप कौन कौन से प्लेयर को ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग के जो डिफॉल्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन रहने वाले हैं वो बात हम आपको बताएंगे यहाँ पर। साथ ही साथ ग्रैंड लीग्स में कौन कौन से प्लेयर आपके चॉइस पर होना चाहिए, एकदम बिल्कुल सेफ और रिस्की दोनों कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी ऑप्शन बताएंगे आपको, मतलब आपको ग्रैंड लीग्स के लिए सारे ऑप्शन यहाँ पर बताएंगे। तो चलिए यहाँ पर वीडियो शुरू करते हैं। तो इसलिए आपको सारे बात जानने के लिए वीडियो एंड तक देखनी पड़ेगी और वीडियो स्किप ना करके आप पूरा का पूरा देखो, ताकि आपको मतलब डिटेल में समझ आए इस मैच के बारे में, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से टीम बना सकते हो। तो इसलिए मतलब ऐसे स्टेट्स हमने आप, आपके लिए लाया है कि आप देख के ही आपको टीम बनाने पर सारे डिटेल्स समझ आ जाएगा। तो किसी का टीम कॉपी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पर स्टेट्स देखो, अच्छे से सुनो और पिच रिपोर्ट के बारे में समझो, मैच की कंडीशन को पता लगाओ, साथ में सारे डिटेल्स लेके एक खुद की एक अच्छा सा टीम बनाओ, किसी का टीम, टीम कॉपी ना करके। तो अभी चलते हैं हमारे ये वीडियो की तरफ। ये मैच तो हमने आपको बता दिया, शाम दोपहर को साढ़े तीन बजे और शाम को साढ़े पाँच बजे दो मैच खेला जाने वाला है, जो थर्ड और फोर्थ मैच है fan code E C S T ten Bulgaria two thousand twenty two का। वेदर रिपोर्ट की बात करें, यहाँ पर थोड़ा क्लाउडी वेदर आने वाला है। अगर कोई बारिश की चांसेस हो और कोई वेदर कंडीशन के थ्रू कोई फर्दर न्यूज आए तो हम आपको टेलीग्राम पर बता देंगे। तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप टेलीग्राम पर जाइए और वहाँ से at the rate target in fantasy लिख के सर्च कीजिए। 77 प्लस सब्सक्राइबर वाला एक चैनल आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगे। हमारे एकदम बिल्कुल नए और फ्रेश चैनल है, इसलिए आपको वहाँ पर जल्दी से जल्दी ज्वाइन होना पड़ेगा सारे के सारे न्यूज़ और अपडेट्स पाने के लिए। तो जाइए वहाँ पर, हम आपको एकदम फ्री में जो फाइनल टीम्स के साथ हम खेलते हैं वो टीम वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो चलिए यहाँ पर वेन्यू की बात कर लेते हैं। वासिल लेवेस्की नेशनल स्पोर्ट्स एकेडमी, ये ग्राउंड पर सारे मैच खेला जाने वाला है इस लीग का। पिच रिपोर्ट की बात करें, यहाँ पर एकदम बैटिंग फ्रेंडली पिच रहने वाले हैं। स्क्वायर बाउंड्री यहाँ पर बहुत ही छोटी है। साइड टी टेन लीग्स में क्या होते हैं, ज़्यादा एंटरटेनमेंट के एंटरटेनमेंट के लिए यहाँ पर ग्राउंड छोटा कर दिया जाता है। साथ में यहाँ पर अगर प्रॉपर पिच नहीं होते तो यहाँ पर मैट बिछाकर भी खेला जाता है। तो अगर ऐसा कुछ न्यूज़ हमारे पास आए तो हम आपको टेलीग्राम पर जरूर बता देंगे। और फिलहाल हाई स्कोरिंग ग्राउंड रहने वाले हैं।
एवरेज स्कोर की यहाँ पर बात करें बयानबे से लेकर यहाँ पर 101 तक एवरेज स्कोर रहने वाले हैं, जहाँ पर आपको ज़्यादा चौके छक्के देखने को मिल सकते हैं। मतलब 10 ओवर में 100 रन तक एवरेज स्कोर, मतलब हर ओवर में ही 10 रन करके जाते हैं, तो थोड़ा चौका छक्का देखने को मिलेंगे आपको ज़्यादा से ज़्यादा। टेलीग्राम के बाद हमने कर लिया है। अभी चलते हैं यहाँ पर पीएलओ जो टीम है उसकी प्रोबेबल प्लेइंग की तरफ। यहाँ पर प्लेइंग से एक्साई के साथ साथ प्रोबेबल प्लेइंग के साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कौन सी प्लेयर का रिसेंट फॉर्म अच्छा है और कौन सी प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग पर अच्छा ऑप्शन में रहने वाले हैं और कौन कौन सी प्लेयर को आप ग्रैंड लीग्स में भी ट्राई कर सकते हो। तो देखिए यहाँ से पीएलओ की तरफ से एस हुसैन एम सुफियान दोनों को आप ओपनिंग करते हुए देख सकते हो। तो यहाँ पर टी टेन लीग्स में कोई मतलब क्या बोलते हैं कंटिन्यू कोई नहीं होता। ये हो सकता है कि बैटिंग ऑर्डर में चेंजेस आए, तो ये बात आपको प्लेइंग 11 आने तक पता लग जाएगा। तो वहाँ पर अगर आप हमको मिले कि एम सुफियान यहाँ पर नंबर सेवन पर आएंगे तो हम टेलीग्राम पर आपको बता देंगे कि एम सुफियान को मत लो क्योंकि ये नंबर फाइव सेवन आ रहा है, फाइव डाउन आ रहा है, तो इसलिए उसको लेकर आपको कोई फ़ायदा नहीं है। एक प्रॉपर बैट्समैन को आप ओपनिंग के सिवा मतलब ओपनिंग के अलावा आप क्या बोलते हैं उसको, मतलब फाइव डाउन लेके कोई फ़ायदा नहीं है, तो इसलिए आप वहाँ पर उसको छोड़ भी सकते हो। तो ऐसा जो न्यूज़ आएंगे हमारे पास हम आपको टेलीग्राम पर बता देंगे। नंबर थ्री पर यहाँ पर आप देखिए एम खान है। नंबर चार पर यहाँ पर आपको मिल जाएंगे जेट अबीदी को। नंबर पाँच पर यहाँ पर है के डसान। नंबर छः पर यहाँ पर है एस अली। नंबर सात पर पी आचार्य। नंबर आठ पर यहाँ पर एम उजैर। नंबर नौ पर यहाँ पर है एफ रहमान। नंबर दस पर है यहाँ पर आर सरदा। नंबर ग्यारह पर यहाँ पर है ए खान। तो फ्रेंड्स यहाँ से देखिए रिसेंट स्टैट्स के थ्रू हम बात करते हैं तो वहाँ पर हमको देखने को मिला कि एस हुसैन और एम सुफियान ओपन करते हैं। अगर ये दोनों ओपनिंग साथ में करें तो ये दोनों अच्छा कर सकते हैं क्योंकि इनका ओपनिंग पार्टनरशिप बहुत ही अच्छे होते हैं। के डसन की बात करें बहुत ही एक अच्छे ऑलराउंडर है। अगर आपको बैटिंग सेक्शन में मिले तो आप इसको जरूर पिक कीजिएगा क्योंकि बैटिंग मतलब एक प्रॉपर बैट्समैन होने के बावजूद ये बहुत अच्छे बॉलिंग कर लेते हैं। एस अली की बात करें ये भी बहुत अच्छे प्लेयर है। पी आचार्य रिसेंट टेस्ट बहुत अच्छे हैं। मोहम्मद उजैर की बात करें तो ये आपके लिए एक बेहतरीन बॉलिंग ऑप्शन में देखने में मिल सकते हैं। एफ रहमान एक बेहतरीन बॉलर है, डेथ में बॉलिंग कर सकते हैं, मतलब एक, एक ओवर जो कि है दो या तीन ओवर पर डालेंगे, मतलब पावर प्ले के अंदर, साथ में एक ओवर यहाँ पर क्या करते हैं नौ या दस ओवर में जो कि है डेथ ओवर में डालेंगे, तो इसलिए इसके पास विकेट लेने की चांसेस बहुत ज़्यादा रहने वाले हैं। और यहाँ पर आर सरदा और ए खान की बात करें ठीक ठाक परफॉर्मेंस है अभी तक, लेकिन एक बात आपको बताऊं कि जैसे जैसे ये लीग्स आगे बढ़ेंगे उसके बाद जो फाइनल स्टैट्स होगा, मतलब कौन से प्लेयर अच्छी फॉर्म पर है, कौन से ऑर्डर्स के अकॉर्डिंग बैटिंग बॉलिंग करा रहा है टीम अपने मतलब अपने टीम्स के प्लेयर्स को, अपने कैप्टन, कप्तान कौन सी मतलब ऑर्डर्स पर बैटिंग करा रहा है, कौन सी ऑर्डर्स पर बॉलिंग कर रहा है, तो हर एक डिटेल्स आपको थोड़ा दो तीन चार मैच शुरू होने तक पता लग जाएगा। वो हम आपको सारे डिटेल्स यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो पर बता देंगे। तो फिलहाल यहाँ पर कौन सी प्लेयर्स आपके लिए पीएलओ की तरफ से स्मॉल लीग पर मस्ट पिक होना चाहिए, एक बार देख लीजिए। यहाँ पर एस हुसैन है, एम सुफियान है, के डसन है, एस अली है, पी आचार्य है, एम उजैर है, एफ रहमान है। ये खान भी अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल इसका जो परसेंटेज दिखा रहा है यहाँ पर बहुत ही कम है, एक या दो परसेंट में से ऐसा कुछ है, क्योंकि अगर ये नहीं खेले तो वहाँ पर बहुत दिक्कत आ जाएगा टीम का, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे बॉलर है ए ब्राह्मण और ये बहुत ही अच्छे बॉलर है। लेकिन फिलहाल हमने इनका जो मतलब अच्छे प्लेयर्स की लिस्ट में नहीं रखा है इसलिए क्योंकि इसका परसेंटेज बहुत ही कम है, शायद ये ना खेले तो तभी जाकर कौन से प्लेयर ऐड हो रहा है स्क्वाड पर तो हम आपको टेलीग्राम पर बता देंगे। पीएलई की जो प्रॉपर प्लेइंग सही होने वाले है उसकी बात करते हैं। यहाँ पर एन सुनील, टी यादव, यहाँ पर टी यादव ओपनिंग करेंगे। एन सुनील का हमें मतलब कोई फाइनल न्यूज हमारे पास अभी तक नहीं है। एस मोहम्मद है, जे शिवा कुमार है, एम कदयान है, ए हरि कुमार है, ए मिश्रा है, ए थॉमस है। नंबर नौ पर यहाँ पर है यू मनोहर, नंबर टेन पर है जे जेड मुस्तफ़ा, यहाँ पर ग्यारह नंबर पर है के मनोहर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक बार आप देख लीजिए रिसेंट स्टैट्स और करंट फॉर्म के मतलब थ्रू कौन कौन से प्लेयर आपके लिए अच्छे देखने को मिल सकते हैं। टी यादव की बात करें, बहुत ही अच्छे बैट्समैन है, आपके टीम पर मस्ट भी होना चाहिए। साथ में यहाँ पर जे शिवा कुमार भी एक बहुत ही अच्छे बैट्समैन है, साथ ही साथ एक आध ओवर डाल देते हैं। टू डाउन शायद यहाँ पर आप देख सकते हो, लेकिन फाइनल बैटिंग ऑर्डर हमारे पास अभी नहीं है। वो फाइनल प्लेइंग इलेवन आने तक और एक दो मैचेस खेला मतलब ओवर होने तक आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। तो इसलिए आप पहला एक दो तीन चार मैचेस में थोड़ा कम इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि पहले पहले आपको ज़्यादा ज़्यादा नॉलेज नहीं रहेंगे। आप सिर्फ यहाँ से वीडियो से थोड़ा स्टैट्स देखकर थोड़ा मतलब आपको दिमाग में समझकर टीम बनाओ, लेकिन ज़्यादा इन्वेस्ट मत करो। ज़्यादा नॉलेज नहीं है आपके पास भी और हमारे पास भी, क्योंकि हम जितना कोशिश किए हैं मतलब जितना हो सके हमारे तरफ हमने उतना ही किया है स्टैट्स निकालने की, और कौन से प्लेयर अच्छे हैं कौन से प्लेयर अच्छे नहीं है ये निकालने के लिए हमने जितना हो सके हमारे तरफ से उतना ही किया। उसके थ्रू हमने ये देखने को मिला कि यहाँ पर जे शिवा कुमार आपके लिए बहुत ही अच्छा अच्छे ऑप्शन हो सकेंगे हो सकेंगे। एम कदयान है, साथ में ए हरि कुमार भी है, ए थॉमस और यू मनोहर। तो ये जो छः प्लेयर्स अभी आपको दिख रहा है आपके लिए मस्ट भी होना चाहिए स्मॉल लीग के टीम पर, क्योंकि ये छः प्लेयर्स की स्टेट्स ही हम, हम मतलब हमारी मतलब नज़र से बहुत ही अच्छे लग रहा है। तो इसलिए ये छः प्लेयर्स आपके टीम पर मस्ट भी होना चाहिए। जेड मुस्तफ़ा की मुस्तफ़ा भी मतलब इसका एक दो मैचेस का स्टेट्स हमने देखा, लेकिन उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। दो ओवर बॉलिंग ही नहीं मिली इनको, दो ओवर एक मैच में मिला और एक ओवर एक मैच में मिला। तो यहाँ पर दो ओवर जो मैच में किया विकेटलेस गए, और एक ओवर जो मैच में किया वहाँ पर एक विकेट निकाले। तो इसलिए मतलब ज़्यादा भरोसा आप इसके ऊपर नहीं कर सकते, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सेफ ऑप्शन के ऊपर जाइए, क्योंकि पहला दूसरा मैच है, थोड़ा लेस इन्वेस्ट कीजिए, साथ में सेफ खेलिए। तो स्मॉल लीग की जो डिफ़ॉल्ट कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी चॉइस है वो एक बार हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर मोहम्मद सुफियान है, अक्षय हरि कुमार है, किरण डसान है और मुकुल कदियान है। तो ये चार प्लेयर्स हमने आपको बता ही दिया, मतलब राइट साइन दे के कुछ ऐसा करके ये चार ऑप्शन आपके लिए बहुत ही अच्छे रहने वाले हैं स्मॉल लीग के डिफ़ॉल्ट कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के चॉइस पर। आपको मतलब स्मॉल लीग की टीम पर तो रखना ही रखना चाहिए, आप चाहे तो इनको ग्रैंड लीग्स पर भी ट्राई कर सकते हो। अगर आप देख रहे हैं तो एक प्लेयर्स को बाईस परसेंट लोग कैप्टन बनाया है। और यहाँ से देखिए सपोज यहाँ पर के डसन को जो कि थ्री परसेंट लोगों ने कैप्टन बनाया है। तो आप क्या मतलब एक काम कर सकते हो कि किरण डसन को आप ग्रैंड लीग्स पर पिक कीजिए तो वहाँ पर आपको कैप्टन बना देना है। लेकिन बाकी जो सारे स्मॉल लीग का सेफ प्लेयर्स है उनको आपकी टीम पर लेना चाहिए, क्योंकि एक प्लेयर अगर मिस हो जाए तो आपके लिए बड़ी गलती हो जाएंगे, क्योंकि टी टेन लीग्स पर एक एक विकेट दस दस रन बहुत ही मायने रखते हैं। इसलिए आपको किसी भी तरह स्मॉल लीग का सेफ प्लेयर्स को नहीं छोड़ना चाहिए। ऐसे करके आप ग्रैंड लीग का टीम बना सकते हो। ग्रैंड लीग पिक्स की बात थोड़ा यहाँ पर कर ले, साइम हुसैन, मोहम्मद अरसलान खान, तरुण यादव और एस अली, सुलेमान अली। तो ये चार प्लेयर्स को आप ग्रैंड लीग्स में रोटेशन पर ट्राई कीजिए, क्योंकि ग्रैंड लीग्स पर आपको मतलब स्मॉल लीग के प्लेयर्स को छोड़ना ही पड़ेगी, तो तभी आपको प्रॉब्लम होगा, क्योंकि स्मॉल लीग में में जो जो प्लेयर्स परफॉर्मेंस करता है वो हमेशा के लिए ग्रैंड लीग्स पर भी कैप्टन और वाइस कैप्टन ऑप्शन पर जाते हैं। तो इसलिए आप इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन ऑप्शन पर रखिए, साथ ही साथ इनको थोड़ा रोटेशन में मतलब यूज कीजिए, क्योंकि ये प्लेयर्स अच्छे हैं। अगर दो विकेट किसी प्लेयर्स निकाल ले, तीस रन किसी प्लेयर्स बना जाए तो आपके लिए बहुत ही अच्छा अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। तो ये रहेगा स्मॉल लीग की कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस, साथ में ग्रैंड लीग्स की पिक्स। तो फिर थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ ही साथ अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब के साथ साथ यहाँ पर बेल आइकन को भी दबा देना। चलता है यहाँ पर ड्रीम इलेवन की तरफ, यहाँ पर हमने एक टीम बनाएंगे। अगर कोई क्रेडिट का इशू आए तो हम वहाँ पर थोड़ा इधर उधर करके अभी के लिए एक डेमो टीम बना लेंगे। फाइनल टीम आपको मतलब मैच डेडलाइन खत्म होने तक हम आपको टेलीग्राम पर दे देंगे, तो देरी ना करके आप अभी के अभी टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए। चलते हैं यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की तरफ, यहाँ पर एन सुनील है और एस हुसैन है। तो यहाँ पर आप देखिए एस हुसैन की जो परसेंटेज है 91.83% है, तो इसलिए हमारे स्मॉल लीग की टीम पर ये मस्ट पिक होना चाहिए। अगर एन सुनील की कोई न्यूज है, मतलब ये अगर ओपनिंग कर रहा है और ये टू डाउन या थ्री डाउन आ रहा है, तो तभी हमारा टीम पर एन सुनील रहने वाले हैं। तो ऐसे करके आपको टीम बनाना है। पहले एक दो तीन चार मैचेस आपको ऐसे करके चलना है, ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना है। देखिए यहाँ पर बैटिंग ऑप्शन में हमारे टीम पर रहने वाले एम सुफियान, तरुण यादव, अरसलान खान, जे अबिदी एक अच्छे ऑप्शन है, लेकिन यहाँ पर जे शिवा कुमार भी अच्छे आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। जे अबिदी फिलहाल हमारी टीम पर नहीं रहेंगे, क्योंकि अगर थोड़ा क्रेडिट इशू ना आए तो इसलिए हम हमने अरसलान खान को छोड़ के जे अबिदी को पिक करेंगे, क्योंकि ये नौ क्रेडिट का है, ये साढ़े आठ क्रेडिट का है। देखिए आप यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में फिलहाल हमारा ये चार प्लेयर्स रहने वाले हैं, एक दो तीन यहाँ पर चार हो गए। तो चलते हैं यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ, यहाँ पर रहने वाले हैं यहाँ पर के डासान, एम कदियान, एस अली, और यहाँ पर हमने जे शिवा कुमार को फिलहाल के लिए हटा देंगे, क्योंकि ऑलराउंडर सेक्शन में आप देखिए जो चार ऑप्शन है 71 percent, eighty six percent, eighty two percent, seventy six percent, मतलब चार प्लेयर्स को लोगों ने पिक कर रहा है कर रहा है। आपको भी पिक करना है, क्योंकि स्मॉल लीग के जो सेफ ऑप्शन है उनको आपको नहीं छोड़ना चाहिए। अगर आप छोड़ रहे हैं तो बड़ी गलती कर रहे हो। तो ये बात आपको ध्यान में रखकर टीम बनाना पड़ता है कि स्मॉल लीग के जो सेफ प्लेयर्स है उनको आपको स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग्स हो, किसी भी तरह लीग्स में नहीं छोड़नी चाहिए। बॉलर ऑप्शन की तरफ चलते हैं तो एक बार आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपको ए मिश्रा भी मिल जाएंगे, ए खान भी मिल जाएंगे और ए मोहम्मद अगर खेले तो हम आपको टेलीग्राम पर बता देंगे। तो ये दो प्लेयर्स आपके लिए ग्रैंड लीग्स पर अच्छा रहने वाले हैं। रोटेशन में आप ट्राई कीजिए। यहाँ पर पी आचार्य है, एम उजैर है और यहाँ से ए थॉमस। तो ये तीन प्लेयर्स फिलहाल हमारी टीम पर रहने वाले हैं। जो तीन प्लेयर्स 85.72% है, 79.69% है, 88.18% है। तीन सेफ बॉलर्स को हमने पिक कर लिया है, साथ ही साथ चार सेफ ऑलराउंडर्स को हमने पिक किया है, तीन बेस्ट बैट्समैन को हमने पिक किया है और साथ ही साथ एक अच्छा विकेट कीपर को हमने पिक किया है। बिल्कुल एक सेफ टीम बन गई अभी। तो यहाँ पर कैप्टनसी ऑप्शन में हमारा रहेंगे एम सुफियान और ए हरि कुमार हमारा वाइस कैप्टन रहने वाले हैं। आप चाहे तो यहाँ पर स्मॉल लीग के कैप्टनसी वाइस कैप्टन ऑप्शन पर के डसन को भी ट्राई कर सकते हो, यहाँ पर एम कादियान को भी आप ट्राई कर सकते हो। इनको लोग छोड़ रहे हैं तो इसलिए अगर उन्होंने अच्छा खेल जाए तो आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। टीम सेव करके आपको एक बार प्रीव्यू दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखिए एस हुसैन है, जे अबीदी है, जेड अबीदी है, टी यादव है, एम सुफियान है कैप्टनसी रूप के हमारा जो स्मॉल लीग का, एस अली है, के डसान है, ए हरिकुमार है, ये हमारा स्मॉल लीग का वाइस कैप्टन है, एम कादियान है, यहाँ पर ए थॉमस भी है, पी आचार्य भी है, साथ में एम उजैर वन भी है। तो एक बार यहाँ से कौन कौन से प्लेयर को आप ग्रैंड लीग्स पर ट्राई कर सकते हो एक बार देख लीजिए। जे अबिदी को मास्ट भी ट्राई कीजिए। एस हुसैन अगर ओपनिंग करे तो इसको आप बहुत ही मतलब आंख बंद करके इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन ऑप्शन दे देना, लेकिन ग्रैंड लीग्स पर। एस अली और के डसन भी आपके लिए स्मॉल लीग में भी अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। एम कादियान भी स्मॉल लीग के लिए आपके एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। यहाँ पर A Thomas, P Acharya, M Uzair तीनों बॉलर को आप ट्राई कर सकते हो। अगर इस इनमें से कोई डेथ ओवर में बॉलिंग ना करे तो तभी आप जाकर मतलब इनको ड्रॉप करना ना, ताकि मतलब एक डेथ बॉलर के अलावा दूसरे कोई बॉलर्स को आपके टीम पर मतलब पिक करना मेरे हिसाब से अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि डेथ बॉलर्स को ही विकेट्स मिलता है। यहाँ पर अगर कोई एक पावर प्ले में बॉलिंग डालता है आप उनको भी पिक कर सकते हो, डेथ बॉलर्स के जैसा ही वो विकेट्स भी निकालने का चांसेस होगा। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, नब्बे से लेकर एक सौ दस तक एवरेज स्कोर रहता है, तो इसलिए पहले मेरे हिसाब से ज़्यादा विकेट्स नहीं गिरेगा, विकेट्स गिरेगा तो मतलब एंड में आके ही। तो इसलिए ऐसे करके आप टीम बनाए यार, अगर, अगर आप बीस टीम बना रहे हो जीएल का तो ये एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन रख के के डसन हो गया आपको यहाँ पर ए साली हो गए, एम कदियान हो गए, इनको सेव रख के आप थोड़े एक दो प्लेयर्स को रोटेशन करके बीस, बीस टीम बनाओ और ग्रैंड लीग ज्वाइन करो। एक अच्छा सा पहले स्मॉल लीग का टीम बनाओ, उसको रोटेशन के थ्रू ग्रैंड लीग के टीम बनाओ और ग्रैंड लीग ज्वाइन करो। तो थैंक यू फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही। डेडलाइन खत्म होने तक आपको टीम मिल जाएंगे, तो वो टीम पाने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना पड़ेगा। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि टेलीग्राम पर हमने हर तरीके का न्यूज़ देते हैं, वहाँ पर फाइनल टीम भी देते हैं, तो इसलिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। आप जाइए हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में आप, आपको लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाइए। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही। एक अच्छा सा टीम बनाइए और अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best.